वाहिगुर्जी का खालसा वाहिगुर्जी की फते एक बानी चैनल वेखन वाले सारे दर्श का दा स्वागत है तदर्श को मेनु उमीद है पर मात्मा वाहिगुरु दी मेर देनालतु सी सारे अपने करान दे विछ ठीक ठाक राजी खुशी होगे एक बानी चैनल दी हमेशा है कोशिश रहन दी है कि असे ही समय समय ते उनना सक्षियता दे उनना परचार का दे विचार तो आड़े तक पहुंचाओंदे यां जिनना दी सानू पता हुंदा है कि उनना दे विचार ने तो आड़े ता ही पहुंचाओंदे ज़रूरी हुंदे क्योंकि उना दे विचारा तो सेंद लेंदे हुए अपकोशना कोशना हमेशा रोजाना नमा सिख दिया एक बाणी चैनल हमेशा ही कोशिश कर दा है जैसे ही कोशिश दे दुरान आपा तो अड़े रूबरू कर रहे हैं बहुत ही परसिद पर चारक ने उनना वैसे मैंनों कि मेरे नल आज गलबात करन दे लई मौझूद ने अपने विचार सांजे करन लगे ने पाइसा है और पर चारक ने बहुत वदिया पाई हरजिंदर सिंग जी माजी सब तो पहला एक बाणी चैनल ते आपना दा स्वागत कर दिया जी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते हैं जी पाइस अब तो पहला तब मैं एक बाणी चैनल दे पूरी टीम दे वलो आप जी दा बहुत-बहुत तानवात कर दिया कि आप जी ने अपने कीमती समय दे वीचो साधेना गाल बात करने ले समा कड़िया तुसी आज पंजाब तो जड़ा जम्मू आयो त तुसी संगता दे दर्शन करोगे अपने जड़े शबदी विचार होना दे नाल सांजी करोगे ता मैं सब तो पहला शुरुआ ते तो ही करना चौनिया कि जमू किश्मीर दी संगत नू लाके तो अड़ा की सुने हां की कहना चौन दे हो साधी सिक संगत मेरे बलों सारे तब हैं जी है कि गुरु गरंसभ सचे पाथशा जी दे प्रकाश प्रोपनियां समू गुरु नानक नाम लिवा संगतानू लख लख मौर का दूसरा जड़ा है का जे जमू किश्मीर दी अपा गाल कर दे हैं मैंनों पिसले समया तो कई बार मौका बने आए थे और दा तो म बहुत एक तसली हुंदी है जदो आसी जमू दे कश्मीर दे नाजवाना नू वेख दे हैं सिख नाजवाना नू अब पिशले समया दे वेच भी एथे बहुत वड़ा इड़ा नगर की रतन होंदा मैंनों प्रबंदक सजनाने सद्धासी जी ते जी हजारांदा कट होंदा ते मैंनों दो एथे अवतार सिंग जी से सेक्टरी सी उन्हाने मैंनों एक गल के वी पाईसा वे थे तुसी केस रखने दी गलता नाहीं करे हो ते मैं बड़ा खरांजा हो के पुछे हैं मैं गया हो सकता है वी शायद इना दे प्रबंदकां वेचु किसे दी दिक्कत होई क् पंजाब वेचे इस तरह होंदा है जी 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 उत्थे मतलब मैंनों मैं तो नो दसना चोना पंजाब वेच मतलब इतना होदा प्रबंदकां दे किसे दे केस कट्टे होई या जा दाड़ी कट्टी होई अनों लगदा विए गल ना होवे हलांके अप पाता चलो गुरू इन दी गल नी के उनी करनी केंदे तुसी लब केता लिया हो बंदा इतनों कोई दे मतलब केस ने जड़े वो कट्टे होणते सिखाने करें जम्मया होई तो मैं बहुत आसे पासे निगा मरी मेननुनी का टोकट देखिया तो ए बहुत खुशी दी गल है पर नाल-नाल मैं बोत उना दा समाज विच विचरन दा स्टैल जड़ा एनना का पिवित्तर चाहीद है कि लोकी कहन वाकई वानी सच्चा जी गुर्सिखा अंदर सत गुरू बरता है क्योंकि ए गुरू सहव दा जदो सी लवास पा लेने है गुरू दे काकार समाल लेने है तो साड़ी जुम कि साम दे मगर सेंग लगेगा तो नूसाबत सूरत गुर्सिखे के ही मिलनगे ता इतिना एक बहुत वड़ा स्वाल एक हड़ा हो जाए कि क्या देखो असी साबत सूरत हाथ शाणू पता की साड़े सिर्देवते ना हिजड़ा ताचा साड़े सेर्देवते दस्तार तक की असी से दस्तार नो एक अपने कौम दी इज़त समझ के चलिए ना कि साड़ी इंटेंटिफिकेशन मतलब यह सिर्फ एक साड़ी इंटेंटिफिकेशन नहीं होनी चाहिए दी सानु यह होना चाहिए दा कि अगर मेरे सिर्दे उते है तक किस तरह दिना अला सी नौचवान दी है पर एवी ज़रूरिया है कि इस इंडेंटिफिकेशन नो किन्हा जरूरी है क्योंकि साथी कौम दी इज्द ता साड़े पांत दी इजदत साथे मोट्यां दे हुन दी है किन्ना जरूरी है सुनूना लेकर देखो पेंजी गले है एक सिख कहलो भी सिख जेड़ा है का समाज पदर दा सिख नहीं होना चाहेंदा वी चलो देख सिखाँ वाली है नाम सिखाँ वाल है ते गुर्दवारा साहब जाया वसे नहीं गल है नहीं सिखो जेड़ा गुरू ग्रंसल जेड़े सिख दी गल गर रहे हैं जेड़ा अपां पढ़ रहे हैं नानक पांगता सदा विगास ओस लेवल दा सिख वन वास्ते सानू साधी सुर्त जेड़ियों शब्दनल जोडननी जेड़िया बहुत ज्यादा ज जावे ते उसे तरह करदार चंगा ना हुए फिर इस तरह भपर दा है तो सानू जे थे मतलब पांज ककार समा लणे ने उत्थे ना ककारा दी सिख या जे केस रखे ने दा मतलब असी रबदी रजाच चलन वाले लोग का जे करपान पहनी आसी ना किसे तो डर देया ना किस नो याद रखना चाहिए मैं आप जी दे मादे में रहा ही खास दौरते नाजवाना नो याद करहूंगा कि साड़ा ये विरस है साड़ा ये पशोकड है कि जदो नाजवान लड़किया नो जाल में चुक्के लेके जानता सी गा तो नाजवान पहना अपने प्रानों वाज नी सी मार दियां अपने प्याउन नो नी सी साद्धिया के विरा में नो आके बचाला है जानम में चुक्के लेके जारहा है तरी आक्खां सामनें ओ फिर अवाज्जा मार दियां सी गई गई नी बीबी बसरे नो गई मोडी मड़ी बांग बाबा डांग वाले या सरदारा वे मोडी बाबा काच्छ वाले है कि कशेरे वाले ते कखारा वाले ते एनक प्रोस ये वीरा आके मेनू तुब चाला है डांगां वाले होर फेर डेंगे ने पर उन्हां दी नियत किसे वह वी बदनीत हो सकती है तो जी कि असी ककार पैल ले में नू लगदा है बहुत बड़ी साड़े सर जुम्यवारी होंदी है और असी गुरू गोबिन सिंग साहिफ सचे पाधिशा नू अपना पिता कहने है ते फिर बाबा फते सिंग दे प्राहनू तुरना के में चाहिए दा उनू वेखना के में चा सारे मना रहे हैं ता इते एक गल हो जांदी है जिदा तुसी पहला वी स्टार्टिंग दे विच आप गल कीती है कि जुरूरी नहीं है जाना ता चाहिए आपकेने हर एक गुर्सिक नू सवेरे गुरुगन साहिब जी दे दर्शन करना जाना चाहिए साड़े लिस तो पूजा नहीं करनी सानो दे अंदर विचार दी पूजा करनी है तक क्या विचार दी पूजा हो रही है क्या विचार कीती जा रही है यह सिरफ यहीं सोच दिया वैसे आपन पाता कि बहुत वड़े वड़े सानू सतिकार दो उन्हां तो उसी ग्यान लेने सतिकार दो क्योंक साड़ी असल दे विच कोई अउकात ही है नहीं कि असी गुरू वारे कम्पलीट तौरते दस सकी है ते मतलब गुरू वारे असी सोच देयां समझ देयां गुरबानी विचो पढ़ देयां प्रमातमा गुरू गुरबानी वारे शवदवार बर होंदा आगम अगोचर गुरु साधी बुद्धी मंडल दी पकड़तों परे है गुरु साधी ग्यान इंदरेंदी पकड़तों परे है असी गुरु दे ओटासरे तुसी विखो कि गुरु अर्जन सभ सचे पादशा जिनानु पट एक एह रहने के तैं जानमत गुर्मत ब्रह्म पशानें। बचपन विच गुरु अर्जन सभ पादशा लेई गुरु अमरदास सभ ने लफज बरत देते सी के के दोहिता बानी का बोहिता जी ओ गुरु अर्जन सभ महराजी जिनान दी बानी तीर आगांदे विच गुरु अर्जन सभ विच जिनने राग वरते ने सारे विच गुरु गुरु अर्जन सभ दी बानी वरती गही है जिडे आद गरंच सभ नो एड़िट कर देने संपादित कर देने ओ ये गल कह रहे हैं ने कि प्यूद आदे का खोल डिठा खजाना जिए गुरु अर्जन सभ जी इस खजाने नो खोल के वेख दे का थी इसे सची है कि गुरुआँ दी विचार तो बिना कुर्बानी नो बोइन पड़े साड़ा पला हो जुए साड़ा बहुत ब़ड़ा पिलक्का हूँगा असी बहुत अद्ब सत्कार सथ सद्गरु सचे पार्दशानू नो सब्सक्राइब्स तो एसलिए सानु खोद गुर्बानी पढ़न समझन विचारन वाले पास से तुरना चाहिए था बहुत जुरूरी है और सिखां दी मिन्नुए लगदा भी साथ सिख दी ड्यूटी है कि उन्हें गुर्बानी मतावक जिंदगी ज्यों के गुर्बानी तो चानन लेके वाहिचो जो गुरू चल कूगा उधिनन्हों वाकी दुनिया नो समझ आओ कि यह ता चाननी चानने यह ता मतलब शुब गुणा दा खजानने यह कितों मिले गुरू गरंसेव तों क्योंके गुरू ग्रंसेव एकल्ले सिखां दानी सिखां दी यह ड्यूटी है वी तुसी गुरू दी गल नो मन के जिंदगी जो लो तो तुसी रोल मॉडल बन जो गुरू गरंसवता है पूरी मानवताद है इसे लिए सचे पाश्या जोगिया नो ए नहीं कह रहे है वी तुही सिख बन जो गुरू जी जो तुह जोगी है तो जोगी बन के रहा है मुवारक है पर जोगी हुंदा को ने एक द्रिश्ट कर समसर जाना है जोगी कही है सोई यसे तरह मुसलमानागा कहा रहे ने मुसलमान मुम्दिल हो उसी मुसलमानागा निभन कराओ पर हंदा कॉने हो दास दिनता ब्रामन है जै तूं ब्राम ब्रामत रहे एक शब्द लिवलाई मतलव की ये इसी सिख है여 कर सत housing उसर खाई पूरी डेफिनेशन है पूरी मानमता दे सरफ सांजे है इसे करके मैंनू तो यह भी लग रहा हूंदा कि जिनने वड़े पदर ते कैर सिखाने गुरु गरंसव तो लाहा लेया शायद उन्टे वड़े पदर ते सिख नहीं लह सके जिदे विच बहुत सारी नामने नोबल प्राइज वजेता है परल सब्सक्राइज लेया गुरु तो असी फिर उसे तरह ने रहे दे वैच तो रहे फिर साड़े सिख समाज दे विच वैंपरम करमकांड मतलब जड़ा प्रून हत्या नशे ए सारियां चीजां फिर साड़े विच भी होन तो फिर असी गुरु गरंसव दे एमें दे सिखता न सब्सक्राइब जाना जाओंगे कि की में सोच दियो कि परचारते बहुत हो रहा परचार बहुत हो रहा क्या सही ट्रैक्टे नहीं हो रहा यह बहुत परचार दी लोड हजे है वर शुर सही और अंगूर दा विघ्डए वी रूप है वो श्राव है रहल गजेडरी बहुत खतरनाग नुकसान दायग उन्हों की रहा इक बंदे ता ओने जेड़े अंगूर दा विगडियाव है रूप शराव है उस पासे तुरपे ते दूज़े ओने जड़े शराव नू देख दे देख दे अंगूराँ दे वी बाग पुटन लागे यार यह ते नालता शराव बन दी है हुंदा एसे त्रह है कि एकता जड़ा तारम गूर गरणसव दे रहे ने हो ता अमरता है पर जड़ा इदे वीच पुजारी वाद ने मिकसिंग करके नू जेहर दा रूप दीता वह इकता हो ने जिड़े वह जहर आले पासे पैगे वेमा पर मपखंडा आले पासे दूजे वह ने जिड़े नो देखे है वह जहर है वह जहर करदे करदे की है मतलब विगडे जिमें श्राव नो बेके अंगूरां दा बागपटन लगया उननो फिर ओली ओली करके जिने सिखी दे उच्चे सुचे सदा आतने उवी चंगे नी लगदे हाना जिवे कहलो भी एक तस्वीर दे उते गर्दा चड़या हुए है ओ गर्दा साफ करदे करदे ओ तस्वीर नो फाड़न आड़ी पासी तुर पे ए विल्कुल घल्ट गाला सो सानु जड़ा सिखास तोरते नौजवान ने कोई ऐसी कल नी शाला मार के मैं गुरू सेवधी बक्षश नाल मेरी कोई आउकात नी पर गुरू मेरा बहुत समरात है मैं तो अनू एदा सकता है कि लोग नौजवान शाला मार मार के सिखीवल पज्जे आउन के आ रहेने लगाता है मैं तो अनू अहोजे सिंक्डे नौजवान के ना सकता है जड़े किसे वक्त सिरेदे निशाई सी लच्चर प्रोग्रामा चतुरे फिर दे सी जदो असी उनना प्राबना के ए नी वी उसी बड़े या जी बाब्बे या तो ही नीमे बैठो एक हुई गल नी जड़े ना गोड़ा जोड़े के बैने आके वी रहे नहीं है आपका गुरू गुबिन सेंग दे सिखा देखो इतना करना चाहिए दा शाला मार मार के सिखीवल जोड़े यह ते जोड़नगे जरूर और इरेवेच बहुत सारीयां कमियां है गिया ने साधे प्रवंदच भी कितने किते कमियां है गियां जा होर सारीयां ने पर मैं कहुँगा सानू नराश होन दी नेगटिविटी बहुत है बहुत प्रावलम आने पर नराश होन दी कोई लोड़नी जदों तोसी देखो आज जोग आलनी चली है गी दुनिया थे एक टाइम हो क्योंकि साधा गुरू बहुत समराथ था असी ओस प्रोसे नराश हो ही गुरू है जड़ा पाई बचित्तर सिंग तो हाथी दा मकावला करवाद है तो ही गुरू है तो गुरू है हो जी बक्षिश करू मैं तो अड़े मादेम रही सारे नाज़ान वीरानों खास तारते इस गुरू सारे हां दे बक्षिश कर दा है जो दो हाथी दी प्लैनिक बनाई पहाडी राजयाने पड़ी इंपोर्टेंट काल में कहने लगे है गुरू गुरू गुबिन सिंग पिता ने दुनी चंद वाल हाथ करता गुरू ने दा बक्षिश करती तुसी सोच के वेखो कि ए चितर सिंग वाल करते हैं पाई भी चितर सिंग केंदा के मेरी युकात नहीं प्पाधशा मैं के ते हाथी न लड़ सकता पर लड़ना दो अडिया हाथ ने यह जड़ा हाथ तुसी मेरे बल कीता मेनुता सिर्फ क्रेडट मिलने तो आज वी पंध दे विड़े विच बाव स कर सकते अई विखने वही तुसी गुरू दी ऊस बक्षिश नो समाल के क्रेड़ लेना या नहीं लेना और गुरू नू कोई फरक नहीं पेंदा ज्यासी गुरु दी गल नाम नी है गुर्वानी नेड़े नावी लगी गुरू ता गुरू है जी उता सद अपना नुकसान है अपने विलखन सिख अतिहास नाल जुड़ना चाहिदा अमीर सिख सब्याचार नू समझना चाहिदा अपनो नाल नाल जड़े सिख प्रवार ने ओ अपने बच्चेयानू दुनियावी तो और ते चंगी एजुकेशन देन सिखी नल जोड़के ता जो स्रवात दे पले दी विचारता रानो मननवाले जड़े लोक ने ओहो मतलब IPS ऑफिसर बन गुर्मक आईएस बन ते फेरी एक नरोयते तंद्रोस्तमादी सरजना किती जा सकती है बहुत वदिया तुसी अपने विचार साभिक बानी चानल दे रहा हम है जब हो कुछमादी संगत विदेशा दे विचार तुसी सांजे क इतने बहुत سारे होर वी 1965 बहुत अजेइने जहिए मेरे जहन दे विचिने कि तो अडेपास सुर्ण जान केर किती हो लेकिशाइद स दॉब संगत उंग्ष भुद्वारा साहिप पांचे और में कवार फिर तो पाई साब जी दा बहुत बहुत तानवाद कर दिया्यां आप जी दा बहुत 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 तानवाद जी ते हुन वेला हो गया तो आड़े तो इजाजत लेन दा मिन्यों दे उजाजत वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते